दोस्तों क्या आप भी क्रैम्प्स इन काल्फ जो बीमारी होती है जिसे hindi भाषा में pindliyon mein dard कहते हैं, क्या आपकी भी पिंडलियों में जो पैरों में दर्द रहता है, काफ़ी टाइम से आपको यह प्रॉब्लम बनी हुई है, दोस्तों क्या आप भी इस प्रॉब्लम से क्षतिग्रस्त हैं? दोस्तों आज हमने इसके आज हमने इस वीडियो के माध्यम से इसका कंप्लीट ट्रीटमेंट बताया है और साथ ही इसके हमने कुछ घरेलू उपचार भी बताए हैं जिसे आप यदि हम करते हैं तो जो आपके pindliyon mein dard है दोस्तों यह हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। दोस्तों यदि आप भी जानना चाहते हैं तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। दोस्तों welcome to my YouTube channel SM medical knowledge. स्वागत है दोस्तों आपके अपने YouTube channel SM medical knowledge में। दोस्तों जैसे कि हमने बताया आज हम आपको pindliyon mein dard जो रहता है इसके बारे में कंप्लीट नॉलेज देने वाले हैं, इसके कम इस बीमारी के कंप्लीट ट्रीटमेंट बताएंगे। दोस्तों यह क्या क्या खाना चाहिए और किस चीज़ का परहेज रखना चाहिए या किस तरह से मेडिसिन लेनी है जो हम मेडिसिन बताएंगे, किस तरह इसका ट्रीटमेंट करना है। दोस्तों आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपको ऐसा ट्रीटमेंट बताएंगे जो मात्र दो दिन में आपका पिंडलियों का जो दर्द है वह गायब हो सकता है। दोस्तों यदि आप भी जानना चाहते हैं तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों अभी यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, हमारा चैनल सब्सक्राइब कर ले। दोस्तों सबसे पहले जान लेते हैं जो pindliyon mein dard है, जो यह बीमारी है यह किस कारण होती है। दोस्तों क्या कारण होता है इस बीमारी का होने का? इसका नंबर वन होता है दोस्तों यदि बी विटामिन बी ट्वेल्व की कमी है, जो विटामिन बी ट्वेल्व की कमी हो जाती है तब भी आपकी pindliyon mein dard बना रह सकता है। और नंबर दो है दोस्तों आयरन फोलिक एसिड की कमी। यदि आपके अंदर आयरन और फोलिक एसिड की कमी है तो भी दोस्तों आपके pindliyon mein dard बना रह सकता है। या कैल्शियम की कमी है दोस्तों तब भी यह दर्द बना रह सकता है। जो यदि आपकी यदि आपकी एज थर्टी थर्टी फाइव प्लस है दोस्तों तो डेफिनेटली आप में कैल्शियम की कमी होगी, उस टाइम पर ज़्यादा यह pindliyon mein dard बना रहता है। दोस्तों थायराइड डिजीज़ होती है, थायराइड डिजीज़ में भी काफ़ी बार देखा गया है pindliyon mein dard बना रहता है। और नंबर फाइव बात करें, लास्ट भी है दोस्तों, ब्लड में यूरिन जो यूरिक एसिड होता है, जो ब्लड में यूरिक एसिड की मात्रा अधिक हो जाती है तब भी दोस्तों आपकी pindliyon mein dard बना रह सकता है। चलिए दोस्तों जान लेते हैं अब इसके ट्रीटमेंट के बारे में। दोस्तों pindliyon mein dard जो रहता है दोस्तों इसका जो ट्रीटमेंट है वह इसके कारणों पर निर्भर करता है, यह किस कारण से आपके जो pindliyon mein dard बना बना रहता है। दोस्तों जब प्रॉपर डायग्नोस हो जाता है, प्रॉपर डायग्नोस होने के बाद में इसका इलाज दिया जाता है, तो वह समस्या जो समस्या है, जो कारण है, उसके आधार पर ही इसका ट्रीटमेंट आधारित होता है, उसी के हिसाब से इसका ट्रीटमेंट दिया जाता है। चलिए दोस्तों जान लेते हैं कुछ कारण और कुछ ट्रीटमेंट के बारे में कैसे दिया जाता है। दोस्तों यदि आपकी पिंडलियों में जो दर्द है वह कैल्शियम की कमी से बना हुआ है, कैल्शियम की कमी है आपके अंदर, कैल्शियम की डेफिशिएंसी के कारण आपकी pindliyon mein dard बना होता है, तो दोस्तों इसका ट्रीटमेंट कुछ इस तरह से दिया जाता है। कैल्शियम सैंडोज टेन एम एल एक इंजेक्शन आता है, वह आपको तीन दिन तक रोजाना दिया जाना चाहिए। और दोस्तों साथ ही इसके साथ में कैल्शियम टैबलेट भी आपको शाम में एक एक टैबलेट रोजाना लेनी चाहिए। जैसे मैकविट टैबलेट आती है, या शेलकाल आती है, कैल्डिमैक एक्सटी टैबलेट आती है, ये सब कैल्शियम टैबलेट है दोस्तों। इसमें से कोई भी एक टैबलेट आप रोजाना एक टैबलेट शाम में ले सकते हैं। दोस्तों यदि आपकी pindliyon mein dard, यदि हम नेक्स्ट बात करें विटामिन बी तथा मिनरल्स की वजह से ये जो है आपके pindliyon mein dard बना होता है, बना रहता है। तो दोस्तों इसके विटामिन बी ट्वेल्व की कमी को पूरा करने के लिए आपको जो ट्रीटमेंट दिया जाना चाहिए वो कुछ इस प्रकार है, जैसे न्यूरोबियन इंजेक्शन आता है टू एम एल में। दोस्तों इसमें जो इसके इंग्रेडिएंट होता है, जो इसके अंदर होता है, विटामिन बी वन होता है, विटामिन बी सिक्स होता है या विटामिन बी ट्वेल्व होता है। दोस्तों एक दिन छोड़कर लगातार पाँच दिन तक यह इंजेक्शन दिया जाना चाहिए। और साथ ही इसके साथ में vitamin D three sixty thousand international unit के कोई कैप्सूल या इंजेक्शन हफ्ते में एक बार यह भी लेते रहना चाहिए। तो नेक्स्ट बात कर लेते हैं घरेलू उपचार, घरेलू उपाय के बारे में। दोस्तों घरेलू उपाय क्या, कुछ खाने के पदार्थ, कुछ खाने योग्य हम पदार्थ बताएंगे आपको, जिन्हें खाकर आप अपनी पिंडलियों का जो pindliyon mein dard रहता है दोस्तों उसको ठीक कर सकते हैं। नंबर वन पर आता है दूध। दोस्तों यदि आप सुबह शाम एक एक गिलास दूध कंटिन्यूअसली पीते हैं तो जल्द ही आपको जो pindliyon mein dard रहता है वह खत्म होता नजर आएगा। ये दोस्तों नेक्स्ट बात करें नंबर दो पर वाइट बीन्स भी आप ले सकते हैं। और नंबर तीन करें बात करें बटर भी आप ले सकते हैं। दोस्तों ये कुछ घरेलू उपाय हैं जो आप कर सकते हैं और आप अपनी पिंडलियों का दर्द ठीक कर सकते हैं। दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। दोस्तों यदि इस टॉपिक के रिलेटेड आपका कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी क्वेरी है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।